सूरज पाल अमू साहब, क्योंकि आप खेल एसोसिएशन के साथ जुड़े हुए हैं, मेरा सवाल है कि Brij Bhushan Singh इतने गंभीर आरोप, और वो आरोप भी इस देश की वो बच्चियां लगा रही हैं जिन्होंने देश के लिए अपनी जिंदगी लगाई है, जिनकी वजह से पदक जीतते हैं, जिनकी वजह से तिरंगा लहराता है, जिनकी वजह से जनगण मन पर हम खड़े होते हैं, ऐसी बच्चियों के आरोप के बावजूद आखिर इस संघ, कुश्ती संघ के पद से उनको क्यों नहीं हटाया जा रहा है, क्यों नहीं इस्तीफा दे रहा, उल्टा चुनौती दे रहा है कि मुंह खोल दूंगा तो सुनामी आएगी।
देखिएगा, सुनामी तो हिंदुस्तान सुनामी कई बार देख चुका है और सुनामियों से कोई डरता नहीं हिंदुस्तान के अंदर। जहां तक बात बच्चियों की, ये देश का गौरव है, प्राउड है, ये देश के लिए तिरंगा उठा के चलती हैं, पूरा देश इनका सम्मान करता है। क्योंकि मैं हरियाणा ओलंपिक संघ से आता हूँ और मैं स्पष्ट तौर पर कह रहा हूँ, हरियाणा की बेटियां धरने पर बैठी, दो दिन से बैठी, दुख है, परंतु मेरा सीधा सीधा मैंने एक बात कही है कि आपको लिखित में कंप्लेंट देनी चाहिए।
हम्म,
साक्षी मलिक भी एक कमेटी की सदस्य हैं, जिसमें वो जो, जो छेड़छाड़ कमेटी एक होती है, उसमें sexual harassment committee, हाँ हाँ यही बात इन, क्योंकि इन्होंने अब इतना बड़े बड़े आरोप लगाए तो निश्चित तौर पे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो है।
sexual harassment committee, हाँ, उन्होंने आईओए को अब चिट्ठी लिख कर दे दी है, एक एक डिटेल, जिसमें विनेश फोगाट ने भी अपनी बात की। हाँ,
अब वो हुआ है और बेटियों के साथ हुआ, देश बेटियों की सुनता है, पूरा देश आज इस पर बहस कर रहा है। Halla Bol पे अंजना ओम कश्यप के शो को करोड़ों लोग देखते हैं। क्यों ना आज मैं बृजमोहन शरण सिंह से कह रहा हूं कि डराओ मत, सामने आओ और सामने आकर सामना करो। Indian Olympic Association हो या हरियाणा Olympic Association हो, हम खेल संघों के ऊपर नियंत्रण रखते हैं कि वहां गुंडागर्दी ना हो। अगर कोई गुंडागर्दी कर रहा है, अगर कोई इस प्रकार की हिमाकत कर रहा है, तो निश्चित तौर पे उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। हम बेटियों के साथ हैं, परंतु बेटियों को भी तय करना पड़ेगा कि कहीं तुम्हारे पीछे कोई दीपेंद्र हुड्डा टाइप का आदमी तो नहीं है, कहीं तुम्हारे पीछे कोई बड़ा उद्योगपति मैंने मैंने एक बात कही, फर्क है इसमें।
लगा दिया आपने, इफ एंड बट लगा दिया। इफ एंड बट क्यों लगा रहे हैं सर?
हरियाणा कुश्ती संघ के जो अध्यक्ष रह चुके हैं दीपेंद्र हुड्डा, और उनका मैंने परसों बयान सुना था।
हाँ,
मैं भी एक और कांग्रेस की प्रवक्ता का सुन रहा था। मैं राजनीति नहीं करना चाहता, मैं सीधा सीधा कर रहा हूं, बेटियों के साथ अगर गलत हुआ है, बेटी को तुरंत लिखित में पुलिस में कंप्लेंट करनी चाहिए और दोषी को गिरफ्तार करके उसकी जांच होनी चाहिए, चाहे कोई कितने से बड़े से बड़ा आदमी क्यों ना हो।
ठीक है।
ये मेरा मानना।
दोनों लॉयर्स से मैं एक सवाल पूछना चाहती हूँ। कल से समझाया जा रहा है कि जब तक कंप्लेनेंट सामने नहीं आएगा, एफआईआर दर्ज नहीं होगी, तब तक कार्रवाई नहीं होगी। क्या क्या पहल इसमें की जाती है, जा सकती है? क्योंकि विनेश फोगाट कह रही है कि इन बच्चियों का पूरा करियर स्टेक पर है, वो खुलकर सामने नहीं आ रही, लेकिन अब उन्होंने आईओए को चिट्ठी लिख दी है और एफआईआर करने पर भी वो विचार कर रही हैं। कानून इसमें क्या कहता है, क्या तरीके हो सकते हैं?
देखिए, कानूनी कानूनी रूप से अगर ऐसा कोई मामला आपके वर्क प्लेस यानी काम की जगह पे आता है तो उसमें एक इंटरनल कंप्लेंट्स कमेटी जैसे आपने बोला वो होती है और उसको इंक्वायरी करनी पड़ती है कि एलिगेशन सही है या नहीं, और वो इंटरनल कमेटी एक रिकमेंडेशन देगी उस आदमी के खिलाफ या कहेगी कि ये कंप्लेंट साबित नहीं होती।
हाँ, हाँ,
तो मेरे हिसाब से इस समय सही कार्रवाई ये होगी कि सबसे पहले इंटरनल कमेटी को अगर ऐसा कोई चिट्ठी लिखा गया है कि जिसमें उन्होंने आईओ को चिट्ठी लिखी है, उनको इंटरनल कंप्लेंट कमेटी को यह मामला सुपुर्द करना चाहिए, इंक्वायरी लागू करनी चाहिए और तुरंत से तुरंत, क्योंकि एक्ट ये कहता है, प्रावधान ये है कि 90 दिन का टाइम दिया जाएगा, बट मैं कहना चाहूंगा कि ऐसे केसों में जल्दी से जल्दी इंक्वायरी होनी चाहिए और मामले को जल्द से जल्द एक कंक्लूजन है उसको फाइनलिटी पे ले जाना चाहिए।
खिलाड़ी के लिए तो एक एक दिन इंपॉर्टेंट होता है।
नहीं, किसी के लिए
बिल्कुल।
कल भी विनेश कह रही थी कि एक दिन हमारे लिए सौ दिन के बराबर है, वो प्रैक्टिस से नहीं दूर रह सकते हैं।
भी देखिए, सिर्फ खिलाड़ी के लिए देखिए, सिर्फ खिलाड़ी नहीं अंजना जी, सिर्फ खिलाड़ी के लिए नहीं, जिसके ऊपर आरोप लगाया जा रहा उसके लिए भी आप ये सोचिए, अगर किसी के ऊपर आरोप लगता है उसको कहीं आप राइट देंगे तो सही उसको बचाने का, संविधान इनको ये अधिकार देता है।
नहीं, पर पर नैतिकता कुछ नहीं है। वो कुश्ती संघ के अध्यक्ष, एक सेकेंड सर, कुश्ती संघ के अध्यक्ष के तौर पर वो कंटिन्यू करेंगे तो निष्पक्ष जाँच कैसे होगी?
नहीं आप सुनिए तो, आप मेरी बात तो समझिए, आप, आप मेरी बात, मैं आपको कानूनी प्रावधान बता रहा हूँ। देखिए, हम इमोशनल होके या एक, एक, एक एक्टिविस्ट वाला नजरिया अपना के देश नहीं चलेगा। संविधान चलाता है, संविधान इनको ये अधिकार देता है कि आप कंप्लेंट करें। संविधान आदमी जिसके अगेंस्ट एलिगेशन उसको भी अधिकार देता है कि उसके खिलाफ सही तरीके से जांच की जाए और उस जांच के पीछे से कार्रवाई करी जाए। अगर जांच नहीं होगी, आप कहेंगे नहीं किसी ने बोल दिया, आप किसी को हटा दीजिए, कल को किसी के अगेंस्ट भी कोई कार्रवाई, कोई भी कोई एलिगेशन लगा सकता है और उसको हटा दे। ऐसा नहीं होता हमारे, और आप तो ऐसे कई मामले हो चुके हैं जिसमें लोगों पे एलिगेशन लगाई गई और बाद में वो सही नहीं हुआ। तो जो एक नुकसान होता है, हमें एक बैलेंस बनाना चाहिए कि जांच भी हो और जिसके खिलाफ कार्रवाई की मांग की जा रही है उसका भी कोई नुकसान ना हो।
आपका इस पर जवाब अल्पना जी।
जी देखिए अंजना जी, जो खिलाड़ी हमारे धरने पर बैठे हैं वो हमारे देश का गौरव है, बैठे हैं उनका विषय है, लेकिन मैं एक गंभीर विषय इसमें ये जानना चाहती हूँ, पूछना चाहती हूँ, ये विषय जनता के सामने लाना चाहती हूँ आपके शो के माध्यम से कि वो बार बार कह रही हैं कि उनका यौन उत्पीड़न हुआ, एक विषय जो उनके तरफ से आ रहा है, कब हुआ, कहाँ हुआ, किसके द्वारा हुआ और किसके साथ हुआ, चार अहम सवाल हैं।
हाँ हाँ,
जब हुआ उस समय आप कहाँ थे, उस समय आपने क्यों नहीं सवाल जवाब उठाए?
ये कैसा सवाल है?
नहीं, मैं बिल्कुल बिल्कुल, अरे मैं ये बिल्कुल आए, लेकिन उस समय क्यों नहीं आए, उस समय क्यों नहीं आए जब आप पीड़ित हुए?
ये कैसा सवाल है? इस पर कानून क्या कहता है? कभी भी आ सकते हैं सामने मैडम, किताब पलटिए अपना। आपको कानून का की जानकारी नहीं, आपसे क्या मैं बात करूं?
अरे मुझे बिल्कुल जानकारी है। मैं आप एक बात बताइए, आप एक वक्त के बाद आप जाग रही हैं, खिलाड़ी ये भोले भाले खिलाड़ी हैं, ये कठपुतली हैं, इनको मोहरा बनाया जा रहा है। जैसे जैसे हरियाणा में राजनीतिक सरगर्मियां तेज हो रही हैं, आप एक बात बताइए, पूरे देश के खिलाड़ी क्यों नहीं धरने पर उतर रहे हैं? क्या क्या ओलंपिक संघ में सिर्फ हरियाणा के ही खिलाड़ी खेलते हैं? क्या हरियाणा के खिलाड़ियों को ही पीड़ा? अगर पीड़ा है तो सारे देश के खिलाड़ियों को होगी, तो और खिलाड़ी क्यों नहीं सामने आते हैं? नंबर एक विषय। नंबर दूसरा विषय मेरा ये जानना है का पूरा पूरा अधिकार है, बिल्कुल उन्होंने ठीक है देर सवेर इस बात का मुद्दा उठाया, लेकिन मुद्दा ही तो हो, मुद्दा ही तो हो, जिसके साथ उत्पीड़न हुआ वो कहाँ है? पहले ही आप धरने पर आ गए, इसका मतलब आपको देश के कानून पर भरोसा नहीं है, पुलिस पर भरोसा नहीं है, आपको न्यायालय पर भरोसा नहीं है।
मुझे तो मैडम हैरानी है आप पर।
नहीं मैडम बताइए कि आप बिल्कुल, मैं महिला होकर, मैडम मैं महिला होकर ये बात कह रही हूं, मैं महिला होकर ये बात कह रही हूं,
आप जैसी महिलाओं की वजह से या पुरुषों की वजह से बच्चियां सामने नहीं आती हैं। आपने उन खूंखार व्यवस्थाओं में काबिज ताकतवर पुरुषों को देखा ही नहीं है जो लोगों के करियर बर्बाद कर देते हैं, जो हर कदम पर ये चाहते हैं कि उनके सामने नतमस्तक होते रहे अगर उनको अपनी सीढ़ियों पर आगे बढ़ना है, और आप उन लोगों को शह देने वाली बात कर रही हैं।
बिल्कुल नहीं मैडम, मैं बिल्कुल, मैं कहती हूँ डंके की चोट पर, अंजना जी, मैं डंके की चोट पर कहती हूँ,
सिंह साहब, ये कितना दुर्भाग्यपूर्ण है जो बातें ये कह रही हैं। इस देश का कानून ये कहता है कि तुम कब सामने आई, क्यों सामने आई, ये महत्वपूर्ण नहीं है। तुम सामने आई तो देश तुम्हारे सामने नतमस्तक है। तुमने ताकतवर व्यवस्थाओं के खिलाफ बोलने की हिम्मत दिखाई, तुम वीरता पुरस्कार के काबिल हो। ये कब इस देश में होगा? कब तक हम विक्टिम शेमिंग करते रहेंगे? हरियाणा वाली क्यों आ रही है, यूपी वाली क्यों नहीं आ रही है,
मतलब आज भी
वो सभी,
वहां वाली क्यों नहीं आ रही है?
अंजना जी,
वो सभी
यही तो प्रॉब्लम है इस देश की, यही प्रॉब्लम है।
आज मैं कानूनी पहलू पे तो आपको जरूर बताऊंगा कि सेक्सुअल हैरेसमेंट एट वर्क प्लेस के कानून की आवश्यकता नहीं है इसमें।
जांच तो करिए सर, जांच तो निष्पक्ष हो।
ये जो चिट्ठी लिखी गई है Indian Olympic Association को, दिल्ली पुलिस खुद इसका संज्ञान ले सकती है और इन्वेस्टिगेशन चालू कर सकती है।
इससे पहले क्यों नहीं लिखी गई थी?
एक सेकंड, नहीं नहीं, एक मिनट।
पहले क्यों नहीं लिखी गई?
आज आज किस मुश्किल से देश में लड़कियां घरों से बाहर निकल करके खेल में, शिक्षा में आ रही हैं, उस बात का ध्यान नहीं आ रहा।
मैडम प्लीज बीच में नहीं,
क्यों आई है आज शिकायत करने, इस बात का ख्याल आ रहा है। और जो आपने एक बड़ा अच्छा सवाल पूछा अपने संवाददाता से कि भाजपा, क्या उनका ये नहीं दायित्व बनता कि जितने समय तक ये इन्वेस्टिगेशन होती है एफआईआर के माध्यम से की जाए या आईओसी इसमें एक कमेटी का गठन करे, उतने समय तक तो ऐसे इंसान को सस्पेंड करना चाहिए। आप मत करिए छह साल के लिए सस्पेंड, आप कम से कम तीन महीने या छह महीने के लिए सस्पेंड करिए कि जब तक ये पूरी इन्वेस्टिगेशन कार्रवाई पूरी नहीं की जाती।
वो नैतिकता का सवाल हो जाए।
मैं और नहीं, मैं जो कानूनी में मैंने आपको कहा कि
अमू साहब, अमू साहब, बिल्कुल
मैं, मैं दो, दो बात अंजना, मैं आप,
आप आईपीसी के सेक्शन में ही आप इसमें चल सकते हैं।
बिल्कुल।
आपकी बात से सहमत हूँ।
अब आप लोग जिनको सवाल पूछना है हाथ उठाइएगा, हाँ जल्दी।
अगर, अगर, अगर बेटियां सामने आती हैं तो उनका हौसला बढ़ाना चाहिए, उनको डराना नहीं चाहिए, उनको दबाना नहीं चाहिए। कुछ ना कुछ हुआ है, वो बच्चियां आज रो रही हैं, बैठी है, धरने पर बैठी हैं और ठंड में बैठी हुई है। आज उन बच्चियों की बात सुनी जानी चाहिए, जांच होनी चाहिए। इस्तीफे की बात मैंने कल भी कही, आज मैं फिर कह रहा हूं, अगर सांसद है वो, इस्तीफा देने से कुछ घट नहीं जाएगा। सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग के हिसाब से जो स्पोर्ट्स की गाइडलाइन आई एसोसिएशन की, उसमें दस साल उनके हो चुके हैं।
हम्म।
इस्तीफा दे दो भैया, तुम छह बार के सांसद हो, अपने ऊपर आरोप लगे उनका सामना करो। बच्चियों के साथ कुछ गड़बड़ हुई है, इसलिए बच्ची शोर मचा रही है। और बच्चियों को डराने दबाने वाला वो हिंदुस्तान का कोई वीआईपी हो, उसको बख्शना नहीं चाहिए।